हेलो बच्चों, आज हम आपको एक और नई कहानी सुनाएँगे। उसका नाम है घोड़ा और गधा। एक धोबी के पास एक घोड़ा और एक गधा था। एक दिन धोबी ने कपड़ों की भारी पोटली गधे की पीठ पर लाद दी। घोड़े के ऊपर कुछ नहीं लादा। गधे के ऊपर लदा बोझा काफ़ी भारी था। उसने घोड़े से अनुरोध किया, भाई, मैं इस बोझ के मारे मरा जा रहा हूँ। कुछ बोझा अपने ऊपर ले लो। घोड़े ने साफ़ इनकार कर दिया, मैं क्यों तुम्हारा बोझा ला दूँ? घोड़े तो सवारी के लिए होते हैं, बोझा ढोने के लिए नहीं। गधा चलता रहा। कुछ देर बाद गधा बोझा नहीं सह पाया और गिर पड़ा। अब धोबी को अपनी गलती समझ में आई। उसने गधे को पानी पिलाया और सारा बोझा घोड़े के ऊपर लाद दिया। अब घोड़ा पछताने लगा। वह सोचने लगा, अगर मैंने गधे की बात मानकर उसका आधा बोझा अपनी पीठ पर ले लिया होता तो मुझे पूरा बोझा लाद कर बाज़ार तक इस तरह नहीं जाना पड़ता। इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि हमें हमेशा दूसरे की सहायता करनी चाहिए। स्वार्थी नहीं होना चाहिए। निस्वार्थ भावना से आप दूसरे की मदद करते रहो, ईश्वर आपकी स्वयं मदद कर देगा। वीडियो अच्छी लगी हो, कहानी पसंद आई हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबा दें। मिलते हैं एक नई कहानी के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। बाय।